Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Allahabad_Highcourt के बारे में और हाई कोर्ट में जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले बोर्ड है उसके विषय में हम बात करेंगे। चूँकि जो बहुत सारे यंग एडवोकेट्स हैं जो रिसेंटली हाई कोर्ट ज्वाइन किए हैं एडवोकेसी के लिए, तो उनको डिस्प्ले बोर्ड देखने में बहुत कठिनाई होती है, उनको समझने में दिक्कत होता है कि कौन सा केस चल रहा है, फ्रेश के चल रहा है या लिस्ट के मुकदमे चल रहे हैं या अप्लीकेशन हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो मूलभूत चीज़ें होती हैं, जो बेसिक चीज़ें होती हैं, आपको शुरुआत में उसको सीखना पड़ता है। और शुरुआत में ऐसा नहीं है कि आप जो है आज जो है आज ही हाई कोर्ट ज्वाइन किए और कल से आप जो है कोर्ट के सामने बहस करने लगे, तो ऐसा तो होता नहीं है। तो उस सारी चीज़ों को सीखने में आपको समय लगता है, किस तरीके से कोर्ट के सामने अपने को रिप्रेजेंट करेंगे, किस तरीके से आर्गूमेंट करेंगे, कौन-कौन चीज़ें कोर्ट के सामने रखेंगे। तो ये धीरे-धीरे आप जो है जब किसी एडवोकेट्स को देखते हैं जो कोर्ट के सामने हेयरिंग करता है, आर्ग्यू करता है, तब जो है आप उन सब सारी चीज़ों को सीखते हैं। तो धीरे-धीरे आप, आप जो है सारी चीज़ें, अ, जो कोर्ट के अंदर होती हैं, जो आर्गूमेंट होता है, जो डॉक्यूमेंट्स का जो है अदला बदली होती है, वो सब सीखते हैं। तो ये सारी सब चीज़ें जो होती हैं वो प्रैक्टिकल होती हैं। जब आप उसको देखते हैं तो धीरे-धीरे आप उसको देख करके सीख जाते हैं। तो शुरुआत में आपको जो है जो सबसे बेसिक चीज़ होती है कि किसी केस का स्टेटस आपको कैसे चेक करना है, या अगर डिस्प्ले बोर्ड पे जो केसेस डिस्प्ले हो रहे हैं वो कौन से केसेस चल रहे हैं, कौन से केसेज किस कोर्ट में चल रहे हैं जो डिस्प्ले बोर्ड पे डिस्प्ले हो रहे हैं, आप कैसे पता करेंगे कि इस कोर्ट में अनलिस्टेड चल रहा है, इस कोर्ट में फ्रेश चल रहा है, इस कोर्ट में एप्लीकेशन चल रहा है। तो ये बुनियादी चीज़ होती है, अ, बेसिक चीज़ है जो आपको सबसे पहले आना चाहिए कि डिस्प्ले बोर्ड हम कैसे देखें। वहाँ पे जो ई लिखा होता है, एफ लिखा होता है, सी ए लिखा होता है, तो इसका मतलब क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें शुरुआत में आपको जानना आवश्यक होता है। ऐसा नहीं है कि आप किसी सीनियर के अंडर में प्रैक्टिस कर रहे हैं, एडवोकेसी सीख रहे हैं, तो अगले दिन आपको जो है वो डाइस पे खड़ा कर देगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इसलिए शुरुआत में आपको बेसिक चीज़ें जो है हाई कोर्ट के अंदर उसको सीखना होता है। और ये सारी चीज़ें जो हैं आप जो है आर्गूमेंट और कोर्ट के अंदर जो चीज़ें बहस वगैरह होती है वो धीरे-धीरे अगर आप उसको देखते हैं, समझते हैं, फिर वो धीरे-धीरे आपकी जो है प्रैक्टिकल लाइफ में आ जाती है। तो आप वो जो है उन चीज़ों को फॉलो करते हुए कोर्ट के सामने, अ, जो है बहस करते हैं, किसी केस को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं एकाएक नहीं आती हैं, स्टेप बाय स्टेप आप जो है उसको धीरे-धीरे सीखते जाते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो डिस्प्ले बोर्ड होता है उसको कैसे देखेंगे। जो वहाँ पे अक्षर डिनोट्स होते हैं, जैसे ई लिखा है, एफ लिखा है, सी ए लिखा है, तो ये सारी चीज़ें जो ये लिखी हुई है इसका मतलब क्या होता है, कौन से केसेस चल रहे हैं, ये कैसे जानेंगे, तो इसी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग डिस्प्ले बोर्ड को देख लेते हैं कि किस, अ, कैसे हम चेक करेंगे कि इस कोर्ट में फ्रेश चल रहा है, यहाँ पे एडिशनल काज लिस्ट चल रही है, यहाँ पे करेक्शन एप्लीकेशन चल रहा है, यहाँ पे सप्लीमेंट्री चल रहा है, यहाँ पे मिसलेनियस एप्लीकेशन चल रहा है, ये कैसे चेक करेंगे, तो चलिए देख लेते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिस्प्ले बोर्ड कुछ इस तरीके का होता है। यहाँ पे ये सारे जो लिखा हुआ है ये कोर्ट है, चालीस, पैंतालीस, पचास, फिफ्टी फाइव, सिक्सटी, ये कोर्ट नंबर है। और यहाँ पे देखिए फोर्टी लिखा हुआ है, तो फोर्टी चालीस नंबर कोर्ट में क्या चल रहा है, तो यहाँ पे जो ई लिखा है इसका मतलब होता है एडिशनल काज लिस्ट। तो आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा, एडिशनल काज लिस्ट होता है जिसे लिस्ट अनलिस्टेड भी कहते हैं। तो ई जहाँ भी आए उसको आप समझ जाइएगा कि उस कोर्ट में जो है एडिशनल काज लिस्ट का मुकदमा चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए E three zero eight six, तीन हज़ार छियासी, यानी अनलिस्टेड में तीन हज़ार छियासी नंबर का मुकदमा चल रहा है। और यहाँ पे जो आर लिखा हुआ है इसका मतलब होता है रिवाइज्ड। रिवाइज का मतलब ये हुआ कि कोई केस एक बार हो गया, उसके बाद से दोबारा उसको जो है रिवाइज करके सुना जा रहा है। तो फर्स्ट राउंड में अगर कोई खड़ा नहीं होता है तो रिवाइज किया जाता है, और रिवाइज जब होता है सेकेंड राउंड में तो जो भी काउंसिल फर्स्ट राउंड में एबसेंट रहता है वो ऑलमोस्ट जो है वहाँ पे सेकेंड राउंड में प्रेजेंट होता है। नहीं तो सेकेंड राउंड में अगर वो प्रेजेंट नहीं होगा तो कोई ना कोई आर्डर जो है बिना उसके रहे पास कर दिया जाता है। तो यहाँ पे ई का मतलब होगा एडिशनल काज लिस्ट और आर का मतलब होता है रिवाइज। अब नेक्स्ट यहाँ आप देखिए लिखा हुआ है एफ फोर्टी सिक्स, तो ये कोर्ट नंबर छियालीस है। छियालीस में देखिए फ्रेश छियालीस चल रहा है। फ्रेश छियालीस जो है एफ का मतलब फ्रेश केसेज होगा। तो छियालीस नंबर कोर्ट में जो है छियालीस नंबर सीरियल पे जो फ्रेश केस है वो चल रहा है। अब हम यहाँ बात करें फिफ्टी वन कोर्ट नंबर में, तो देखिए यहाँ पे भी फ्रेश बाईस चल रहा है। और आगे जो टी लिखा हुआ है इसका मतलब भी समझ लीजिए। तो यहाँ पे कोर्ट नंबर इक्यावन में जो है फ्रेश बाईस चल रहा है ट्रांसफ़र का। ट्रांसफ़र का मतलब यह है कि कोर्ट नंबर फिफ्टी वन में जो है कहीं दूसरे किसी कोर्ट से जो है ट्रांसफ़र मैटर आया हुआ है, वो यहाँ पे सुना जा रहा है। अब ये किस कोर्ट का आया हुआ है आपको जो है जो अरेंजमेंट आता है हाई कोर्ट का उसको देखना पड़ेगा, तब वहाँ से आपको जो है पता चल जाएगी। या फिर आप फिफ्टी वन नंबर कोर्ट के बाहर जाएंगे तो वहाँ पे नोटिस लगी रहती है कि आज इस कोर्ट में इस कोर्ट का ट्रांसफ़र आया है। तो यहाँ पे फिफ्टी वन का मतलब ये हुआ कि फिफ्टी वन में जो है बाईस नंबर फ्रेश ट्रांसफ़र का चल रहा है। अब यहाँ पे सिक्सटी वन देख लेते हैं। कोर्ट नंबर सिक्सटी वन में देखिए यहाँ पे मैं अपने ऐसे लिखा हुआ हूँ सी ए फर्स्ट, यानी कि यहाँ पे करेक्शन एप्लीकेशन चल रहा है एक नंबर। सी ए का मतलब होगा करेक्शन एप्लीकेशन। यहाँ पे देखिए कोर्ट नंबर पैंसठ में, कोर्ट नंबर पैंसठ में जो है यहाँ पे एप्लीकेशन चल रहा है आठ हज़ार एक नंबर पे, ये एप्लीकेशन है। तो एक बात और आप लोग नोट कर लीजिएगा कि जो मुकदमा तीन हज़ार से शुरू होता है, फॉर एग्जांपल तीन हज़ार एक हो गया, तीन हज़ार दो हो गया, तो आप समझ जाइएगा कि ये अनलिस्टेड है, एडिशनल काज लिस्ट चल रहा है। और अगर कहीं पे आपको डिस्प्ले पे आठ हज़ार एक, आठ हज़ार दो, यानी आठ हज़ार से जो मुकदमे शुरू होते हैं, तो ये समझ जाइएगा कि ये जो है यहाँ पे लिस्टिंग एप्लीकेशन चल रही है।
तो यहाँ पे कोर्ट नंबर पैंसठ में देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है आई ए आठ हज़ार एक, यानी कि यहाँ पे जो है अप्लीकेशन चल रही है। आठ हज़ार एक नंबर पे जो अप्लीकेशन लगा है उसकी सुनवाई चल रही है। यहाँ पे देखिए लिखा है सत्तर में ई थ्री, ई थ्री का मतलब अनलिस्टेड का तीसरा लिस्ट है। यहाँ पे तीन हज़ार एक सौ चौदह नंबर का जो है मुकदमा चल रहा है और ये रिवाइज चल रहा है, यानी ये रिवाइज हो रहा है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सिक्सटी थ्री, देख लीजिए यहाँ पे एस सेवेंटी फाइव, एस का मतलब होता है सप्लीमेंट्री, तो सप्लीमेंट्री में पचहत्तर नंबर पे जो मुकदमा है वो यहाँ पे कोर्ट नंबर सिक्सटी थ्री में चल रहा है। अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, बाकी सारी चीज़ें तो मैं लगभग आपको बता चुका हूँ। एक चीज़ और यहाँ पे हम देख लेते हैं, देखिए कोर्ट नंबर यहाँ फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन में अनलिस्टेड चल रहा है, तीन हज़ार अट्ठारह नंबर पे जो मुकदमा है, और ये जो है ट्रांसफ़र केसेज चल रहे हैं यहाँ पे। तो फोर्टी नाइन में किसी दूसरे कोर्ट का ट्रांसफ़र आया है, तीन हज़ार अट्ठारह नंबर पे जो मुकदमा लगा है वो चल रहा है अनलिस्टेड में। सिक्सटी नाइन में तीन हज़ार दस पे ये भी अनलिस्टेड चल रहा है, यहाँ भी रिवाइज हो रहा है। और सेवेंटी फोर में देख लीजिए अनलिस्टेड का जो है फर्स्ट लिस्ट चल रही है, तीन हज़ार सोलह नंबर पे जो मुकदमा है वो चल रहा है। और सेवेंटी नाइन में यहाँ पे देख लीजिए फ्रेश एक सौ पंद्रह चल रहा है, ये यहाँ पे ट्रांसफ़र किसी कोर्ट से आया है तो ये ट्रांसफ़र चल रहा है। तो ऐसे जो है आप जो है हाई कोर्ट के अंदर जो डिस्प्ले बोर्ड है, जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले बोर्ड है, उस वहाँ पर जो है केसेस को देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि किस कोर्ट में कौन सा केस चल रहा है। तो जहाँ पे भी ई लिखा रहेगा आप समझ जाइएगा कि एडिशनल काज लिस्ट चल रहा है, जहाँ पे एफ लिखा होगा वहाँ समझ जाइएगा कि फ्रेश चल रहा है, और अगर आगे टी लिखा हो तो समझ जाइए कि ये ट्रांसफ़र कैसे चल रहा है। और यहाँ पे अगर सी ए कहीं लिखा हो तो समझ जाइए करेक्शन एप्लीकेशन चल रहा है। अगर आई ए लिखा हो और आठ हज़ार एक, आठ हज़ार दो सीरीज से कोई केसेस चल रहे हों तो समझिएगा कि वहाँ पे जो है लिस्टिंग एप्लीकेशन चल रही है, मिसलेनियस एप्लीकेशन जो होता है। अगर एस लिखा हो तो समझ जाइएगा कि उस कोर्ट में सप्लीमेंट्री कैसे चल रहे हैं। तो इस तरीके से जो है डिस्प्ले बोर्ड को देखा जाता है, वॉच किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको जिस तरीके से बताया कि कैसे आपको डिस्प्ले बोर्ड देखना है आप समझ गए होंगे।
तो I hope जो भी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताया हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो पे लाइक करिए, कमेंट करिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए और चैनल को भी शेयर करिए। धन्यवाद।